Hello to everyone, welcome to the another video of my channel Paulo biologus. तो आज से हम इस वीडियो में क्या शुरू करने जा रहे हैं, class 11th biology का NCERT का चैप्टर नंबर 1 शुरू करने जा रहे हैं, the living world. तो हम एक सीरीज़ बना रहे हैं यहाँ पे जिसमें class 11th के बायो के सारे चैप्टर्स कवर करे जाएंगे। तो यहाँ पे हम चैप्टर 1 शुरू करेंगे और इसके जो लेक्चर्स होंगे वो 4 लेक्चर्स में बनेगी वीडियो, जिसमें हर एक लेक्चर में यहाँ से एक एक टॉपिक आपको कवर किया जाएगा। तो सबसे पहले हम इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, what is living. Then आपको फर्दर नेक्स्ट लेक्चर्स में आपको ये सारे topic diversity in the living world, taxonomic categories and taxonomical aids के बारे में आपको लेक्चर्स मिलेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। इस वीडियो में हमें देखना है what is living. तो जब भी आपको biology पढ़नी है तो biology का मतलब ही सबको आ, बहुत सारे लोगों को पता है कि बायो का मतलब ही क्या होता है, लाइफ। तो लाइफ से ही आपको क्या पता चलता है, लिविंग। लेकिन आपको कोई बोल दे कि what is living, उसको डिफाइन करना है तो आप कैसे डिफाइन करेंगे? तो आप सबको पता है जो living world है, जहाँ पे, अ, लिविंग्स लोग रहते हैं, जैसे प्लांट्स एंड एनिमल्स रहते हैं, लिविंग बींग्स, तो वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है नेचर। अगर आप कभी नेचर के बारे में देखें जिसमें प्लांट्स और डिफरेंट टाइप के एनिमल्स आपको दिखेंगे तो बहुत ही वंडरफुल व्यू होता है। तो उसके अंदर जो आप लिविंग को देखेंगे तो आप बहुत ही स्पीचलेस हो जाएंगे कि कैसे कैसे टाइप के लिविंग होते हैं, उनका हैबिटेट कितना डिफरेंट होता है और कैसी कैसी अलग अलग हैबिटेट में वो रह सकते हैं। जहाँ पर हम सर्वाइव भी नहीं कर सकते वहाँ पे भी लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑलरेडी उनका हैबिटेट जो है वो वहाँ पे होता है। तो अब हमें देखेंगे what is living, तो लिविंग होते क्या है। तो अगर हम लिविंग को जानने की कोशिश करें तो हम किसी भी चीज़ की डेफिनेशन होती है तो डेफिनेशन में हम क्या देखते हैं कि कुछ प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए उसकी, कि हाँ कोई ऐसी प्रॉपर्टीज़ है कि वो सिर्फ और सिर्फ लिविंग में ही होगी और अगर नहीं होगी तो वो लिविंग नहीं कहलाएगा। तो लिविंग की मतलब ये कि कोई डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए, कुछ एक्स्ट्रा कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए जिसे हम डिफाइन कर सकें कि हाँ ये कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे तो वो लिविंग होगा। तो हम उसको भी हम यहाँ पे देखना है कि क्या-क्या लिविंग बीइंग से कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं और क्या-क्या डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज़ हो सकती है और क्या नहीं हो सकती। तो अगर हम लिविंग की देखें तो हम कहेंगे कि हमारे में और एक टेबल में क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहले आपके दिमाग में यही आएगा कि ग्रोथ, हम जो है वो ग्रोथ कर रहे हैं। हम लिविंग बीइंग्स में क्या होता है, ग्रोथ होती है। तो ग्रोथ होती है, हम रिप्रोड्यूस करते हैं, रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। हमारी एबिलिटी होती है सेंस करने की, हम सेंस कर सकते हैं अपने आसपास के एनवायरनमेंट को और हम अपने माइंड से सोच सकते हैं। यूनिक फीचर लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो हाई लेवल के लिविंग ऑर्गेनिज्म है यानी कि ह्यूमंस, तो उनके अंदर क्या है, उनके अंदर माइंड जो ब्रेन कैपेसिटी है सबसे ज़्यादा, वो अपने माइंड से इमीडिएटली, अ, कुछ भी थिंक कर सकते हैं और रिस्पॉन्स कर सकते हैं किसी भी एक्शन का। तो ये बहुत ही यूनिक फीचर है। तो बहुत सारे फीचर्स हैं, तो इसमें हम देख सकते हैं हम सेल्फ रेप्लिकेट हैं, सेल्फ ऑर्गेनाइज है, हम खुद अपने नंबर्स को बढ़ा सकते हैं, मेटाबॉलिज्म होता है हमारी बॉडी में, यानी कि हर लिविंग बींग्स में। तो बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ आती है, बट इसमें से डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज़ क्या है, ऐसी कौन सी प्रॉपर्टीज़ है जिसके अलावा जो सिर्फ और सिर्फ लिविंग में होती है, नॉन लिविंग्स में नहीं होती और सारे लिविंग बींग्स में होगी, तभी तो हम उसको डिफाइनिंग प्रॉपर्टी कहेंगे विदाउट एक्सेप्शन।
तो हम यहाँ पे अब सीक्वेंस में कुछ प्रॉपर्टीज़ लिविंग की देखेंगे और हम उसमें से देखेंगे कौन सी प्रॉपर्टीज़ उसकी डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज़ है। प्रॉपर्टीज़ तो सारी लिविंग्स की हैं, सारी लिविंग्स में होती है, बट किसी में कुछ एक्सेप्शन होगा, किसी में कुछ कंडीशंस लग रही होंगी, बट कोई ऐसी प्रॉपर्टी भी होगी जिसके अंदर कोई एक्सेप्शन नहीं होगा, वो सारे लिविंग बींग्स में होगा और सिर्फ और सिर्फ लिविंग्स में होगा, नॉन लिविंग्स में नहीं पाया जाएगा। तो उस प्रॉपर्टी को हम कहेंगे डिफाइनिंग प्रॉपर्टी, जो लिविंग को डिफाइन कर रही है। तो सबसे पहला जो हमारा कैरेक्टरिस्टिक्स है, प्रॉपर्टीज़ है, वो है ग्रोथ। तो हम अगर एक लाइन में कह सकते हैं ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो, सबके सब ग्रो करते हैं। अब अगर ग्रो को देखें, ग्रोथ, तो ग्रोथ है क्या? अगर हम लिविंग बींग्स में देखें तो ग्रोथ क्या है, कह सकते हैं increase in mass and increase in number. किसका? सेल्स का। लिविंग बींग्स में क्या होगा, सेल्स का। जब एक सेल है तो सबसे पहले वो अभी सेल बनी है, अब वो धीरे धीरे क्या करेगी, ग्रो करेगी, साइज में ग्रो करेगी, फिर आगे जाके क्या करेगी, डिवाइड कर देगी, नंबर में भी ग्रो करेगी। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, साइज में और यहाँ पे नंबर में ग्रो कर रही है। तो सेल का जो ग्रोथ होता है लिविंग बींग्स का, वो कहाँ से होता है? सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट जो है लिविंग बींग्स की वो क्या है, सेल है। और सेल की जो ग्रोथ देखेंगे उसमें क्या होगा, मास में होगा और नंबर में ग्रो होगा। तो अगर हम देखें ग्रोथ जो होती है वो बाय सेल डिवीजन्स होती है सारे लिविंग बींग्स में। और कुछ ऐसी चीज़ें भी होती है जैसे कि प्लांट्स। प्लांट्स में क्या होता है, throughout the life span उनकी सेल डिवीजन चलती रहती है हमेशा मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में। आपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा होगा, या फिर हम आगे ये सारी चीज़ें डिटेल में एक एक चैप्टर में पढ़ेंगे। यहाँ पे हम ओवरव्यू देखें कि ग्रोथ क्या होता है, रिप्रोडक्शन क्या होता है, इनकी प्रॉपर्टीज़ कैसी कैसी होती है। तो कुछ, कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म भी है जैसे कि प्लांट्स, उनके अंदर जो ग्रोथ है यानी कि सेल डिवीजन की जो प्रोसेस है वो throughout the life span चलती रहती है। But in animals, animals के केस में क्या होता है, एक सर्टेन एज पे आके रुक जाती है। जैसे कि आप ह्यूमंस का एग्जांपल ले लो, तो हमारे अंदर क्या होती है, एटीन ट्वेंटी इतनी की एज तक आपकी हाइट बढ़ती है, ग्रोथ करती है, उसके बाद आपकी एज क्या हो जाती है, हाइट क्या हो जाती है, रुक जाती है। तो अगर हम इन विट्रो देखें, अब हम ये देखते हैं कि लिविंग बींग्स में तो होती है ग्रोथ, बट अगर हम इन विट्रो कल्चर्स लें, हम बॉडी के बाहर कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, कल्चर कर रहे हैं, तो उसके अंदर हम कैसे ग्रोथ को देख सकते हैं? सिंपली हम काउंट कर सकते हैं नंबर ऑफ सेल्स, माइक्रोस्कोप में स्लाइड लेके जो भी हमने कल्चर किया है उसका हम नंबर काउंट कर सकते हैं। तो हमें पता चल जाएगा कि सेल हमने पहले कितनी ली थी, अब वो डिवाइड करके कितनी हो गई, तो उसके काउंटिंग से पता चल जाएगा कि सेल जो है वो ग्रो कर रही है नहीं कर रही है। हायर एनिमल्स में एंड प्लांट्स में जो है वो रिप्रोडक्शन एंड ग्रोथ, ग्रोथ और रिप्रोडक्शन का एक बहुत ही कॉन्सेप्ट है कि हायर, जैसे कि अगर कोई सिंगल ऑर्गेनिज्म है तो सिंगल ऑर्गेनिज्म साइज में इंक्रीज किया, फिर उसने नंबर में इंक्रीज किया। तो इसमें क्या होता है, जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते हैं, आगे हम रिप्रोडक्शन को भी देखेंगे, तो रिप्रोडक्शन में क्या हो गया, रिप्रोडक्शन में भी क्या होता है, एक से कोई नया बनना, अपनी कॉपी बनाना। तो इसने क्या किया, कॉपी तो बना दी, डॉटर सेल्स बन गए, बट यहाँ पे हम ग्रोथ भी कह सकते हैं, क्योंकि ग्रोथ में भी क्या होता था, एक ही सेल का क्या था, डिवीजन था। तो सिंगल सेलर ऑर्गेनिज्म में क्या हो गया, ग्रोथ और रिप्रोडक्शन को हम सेम चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, सेम प्रोसेस कह सकते हैं, या कभी-कभी इंक्लूसिव प्रॉपर्टी यानी कि एक ही टाइप की प्रॉपर्टीज है किसके केस में, यूनिसेलुलर में, तो वहाँ पे हम क्या कहेंगे, इंक्लूसिव इवेंट है ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन।
बट हायर एलिमेंट्स यानी कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ और रिप्रोडक्शन जो है वो दो अलग अलग चीज़ें हैं, तो इसे म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट कहेंगे। तो ये दोनों के दोनों टर्म्स जो है वो अलग है, बिल्कुल डिफरेंट है, इनके प्रोसेसेस भी डिफरेंट होते हैं। ग्रोथ जो होता है बाय सेल डिवीजन होता है, रिप्रोडक्शन उनके में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से होता है जिसमें मेल और फीमेल गैमेट्स बनते हैं, फ्यूज करते हैं, तो बहुत ही अलग प्रोसेस होती है रिप्रोडक्शन। तो हायर एनिमल्स में या प्लांट्स में हम क्या कह सकते हैं, ये दोनों इवेंट जो है वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, दोनों ही के दोनों अलग है, एक्सक्लूसिव है। लेकिन सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिज्म के केस में हम इंक्लूसिव बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक ही सेल है, सेल ग्रो कर रही है, वही रिप्रोड्यूस भी वैसे ही कर रही है। अब ये तो थी लिविंग बीइंग की ऑर्गेनिज्म, फिर हमने इन विट्रो कल्चर देखा। अब अगर हम नॉन लिविंग की बात करें तो कुछ ऐसे नॉन लिविंग्स भी हैं, ऐसा नहीं है कि जो ग्रोथ है वो बॉडी मास में इंक्रीज करना है, तो नॉन लिविंग बीइंग्स भी ग्रो कर सकती है। हमने सैंड ली, सैंड के ऊपर और सैंड ली, सैंड के ऊपर और सैंड ली, तो इनमें भी क्या हो गया, हाइट इंक्रीज हो रही है, मास में भी इंक्रीज हो रहा है। तो mountains, boulders and sand mounds, ये सारे क्या करते हैं, ये भी ग्रो करते हैं। तो क्या इनके अंदर भी ग्रोथ होती है? तो इनके अंदर भी वही सेम ग्रोथ होती है जो हमारे अंदर होती है। तो अब इस हिसाब से अगर ग्रोथ जो है किस, किसी भी प्रकार की अगर नॉन लिविंग बीइंग्स में भी देखी जा रही है तो हम ग्रोथ को डिफाइनिंग प्रॉपर्टी तो नहीं कह सकते। तो हाँ, ये कह सकते हैं कि नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट में जो है वो एक्युमुलेशन ऑफ मटेरियल से ग्रोथ हो रही है, बट लिविंग बीइंग्स के अंदर क्या है कि ग्रोथ जो है वो इनसाइड, इंटरनली ग्रोथ है। और सबसे बड़ी बात कि लिविंग बीइंग्स में जो ग्रोथ है वो रिवर्सिबल नहीं होती। इसमें क्या है, दो सेल से डिवाइड हो गए, वे वापस दोबारा इसी सेल में चेंज नहीं हो सकते। अगर हम हमारी हाइट बढ़ गई तो वापस से रिड्यूस नहीं हो सकती। तो लिविंग बीइंग्स में ग्रोथ जो है वो रिवर्सिबल नहीं है, लेकिन अगर हम माउंटेन हमने बड़ा कर दिया तो इसको हम वापस से तोड़ सकते हैं, वापस से इतना कर सकते हैं। तो नॉन लिविंग बीइंग्स में जो ग्रोथ होती है वो रिवर्सिबल होती है। तो ऐसे हम डिफाइन कर सकते हैं, बट ग्रोथ जो है can not be taken as a defining property. तो इसको हम डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज नहीं ले सकते क्योंकि कुछ ना कुछ कंडीशंस है लिविंग ऑर्गेनिज्म में कि नॉन लिविंग सिस्टम में भी हो सकता है, कुछ लोग कंडीशंस में ग्रो कर सकते हैं। और अगर हम देखे जाए डेड ऑर्गेनिज्म वो ग्रो नहीं करते, तो बहुत सारी कंडीशन और एक्सेप्शंस लग जाते हैं नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म, तो उसको हम डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज नहीं कह सकते। नेक्स्ट है हमारे रिप्रोडक्शन। तो रिप्रोडक्शन को हम क्या कह सकते हैं, रिप्रोडक्शन को हम लेते हैं एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर, ये भी एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है लिविंग ऑर्गेनिज्म का, लेकिन ये डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज है या नहीं वो हम यहाँ पे देखेंगे। तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में रिप्रोडक्शन जो रिफर करता है वो है प्रोडक्शन ऑफ प्रोजेनी। तो रिप्रोडक्शन में होते ही क्या है, प्रोजेनी यानी कि अपनी नेक्स्ट जनरेशन को बनाना जो कि उनसे उनके जैसी ही है, पेरेंट के जैसी है, थोड़ी सी या थोड़ी कम सिमिलर है बट पेरेंट के जैसी ही होगी। तो रिप्रोडक्शन आप देखते हैं, आपने अपने नाइन टेंथ क्लासेस में भी पढ़ा होगा और आप आगे भी ट्वेल्थ में भी डिटेल में देखेंगे कि रिप्रोडक्शन जो है वो दो टाइप्स के होते हैं, asexual and sexual. Means asexual से भी हो सकते हैं, जैसे फंजाई में स्पोर्स, एसेक्सुअल स्पोर्स बनते हैं, कोनिडिया, ओडिया, ऊगोनियम जो आप देखेंगे, कोनिडिया एंड ओडिया जो है स्पोर्स बनते हैं फंजाई में डिफरेंट टाइप के, तो स्पोर्स के थ्रू वहाँ पे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। और लोअर ऑर्गेनिज्म जैसे कि प्लेनेरिया में आप देखेंगे रीजनरेशन प्रोसेस, तो इसके अंदर क्या होता है, प्लेनेरिया कुछ ऐसा होता है और इसके अंदर रीजनरेशन कटिंग कर देते हैं, फिर हर एक पार्ट जो है वो पूरा का पूरा प्लेनेरिया में चेंज हो जाता है, हर एक पार्ट। तो ये क्या हो गया रीजनरेशन, तो ये भी एक ग्रोथ ही हो गई इनकी कि एक पार्ट से जो है वो पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बन गया, इन्हीं के जैसा ऑर्गेनिज्म, क्योंकि रिप्रोडक्शन था कि अपने जैसी प्रोजेनी को बनाना जो उन्हीं के जैसी है, ऑलमोस्ट उन्हीं के जैसी है, पेरेंट्स के जैसी, तो सिमिलर है। तो यहाँ पे भी रिप्रोडक्शन हो गया रीजनरेशन से। फ्रेगमेंटेड, फ्रेगमेंटेशन ऑर्गेनिज्म जो है वो रीजनरेट कर जाता है, जो ये फ्रेगमेंट है ये रीजनरेट कर गया। तो ऐसे भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते हैं। एल्गी होती है उसके अंदर मॉसिस होते हैं, उसके अंदर प्रोटीन प्रोटोनिमा स्टेज आती है, वैसे रिप्रोडक्शन। तो सारी चीज़ें आप आगे चैप्टर्स में डिटेल में जानेंगे, यहाँ पे आपको जस्ट एक एग्जाम्पल के तौर पे याद रखना है। अब यहीं पे अब यूनिसेलुलर का कॉन्सेप्ट आ गया जो मैंने ऊपर बताया था। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जैसे बैक्टीरिया और एल्गी, एमीबा जो इनके अंदर रिप्रोडक्शन जो ये सिनोनिमस विद ग्रोथ, तो इसके साथ इस सिर्फ यूनिसेलुलर के केस में रिप्रोडक्शन और ग्रोथ जो है वो सिनोनिमस है, ऑलमोस्ट सेम है, क्योंकि एक सेल डिवाइड कर रही है या ग्रो कर रही है, डिवाइड करती है और ग्रो करती है सेम चीज़, तो वो पूरा ऑर्गेनिज्म भी ग्रो कर रहा है और रिप्रोड्यूस कर रहा है। तो increase in number of cells, जैसे हमने देखा नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज करेगा तो वो रिप्रोड्यूस भी कर रही है सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म और ग्रो भी कर रही है। तो हमने देख रखा है कि डिफाइनिंग ग्रोथ जो है वो इंक्रीज इन सेल नंबर और मास में होता है। तो मैनी ऑर्गेनिज्म, अब यहाँ पे एक्सेप्शन आ गए, कंडीशंस आ गई, बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म भी हैं जो रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते, यानी कि स्टेराइल, जिनके पास एबिलिटी नहीं होती कि वो रिप्रोड्यूस कर सके और अपने जैसे यंग वंस को प्रोड्यूस कर सके। जैसे कि म्यूल्स, म्यूल भी क्या है, एक कॉम्बिनेशन है दो डिफरेंट ऑर्गेनिज्म से, जो कि एक स्टेराइल ऑर्गेनिज्म है म्यूल। स्टेराइल वर्कर बीज भी होती हैं, आपने हनी बी में देखा होगा वहाँ पे जो वर्कर बीज होती है वो स्टेराइल होती है, सिर्फ और सिर्फ क्वीन जो है वो एबल होती है रिप्रोड्यूस करने के लिए। कुछ ह्यूमन कपल्स भी होते हैं जो इनफर्टाइल होते हैं। तो यहाँ पे भी क्या एक्सेप्शंस आ गए। तो अगर एक्सेप्शंस आ गए तो हम क्या कहेंगे, रिप्रोडक्शन भी एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज नहीं है, क्योंकि सारे के सारे लिविंग बींग्स में विदाउट एक्सेप्शन ये प्रॉपर्टी नहीं पाई जाती। तो रिप्रोडक्शन भी जो है ये एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है। और ऑब्वियसली नॉन, जो नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट होंगे तो वो तो रेप्लिकेट नहीं कर सकते, रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। एंड नेक्स्ट प्रॉपर्टीज है हमारी मेटाबॉलिज्म। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रॉपर्टीज है हमारी मेटाबॉलिज्म। तो आपको पता है कि सारी लिविंग बींग्स में क्या होता है, कुछ ना कुछ केमिकल रिएक्शन होती है, तभी तो कोई कंपाउंड बनता है और कोई टूटता है। तो एना एनाबॉलिज्म भी होती है। मेटाबॉलिज्म जो है फर्दर टू टाइप्स में है, एनाबॉलिज्म जिसके अंदर चीज़ें बनती हैं और कैटाबॉलिज्म जिसके अंदर जो कंपाउंड्स या फॉर्मेशन होता है, डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड्स का ये प्रोडक्ट बनता है। तो जैसे कि ग्लूकोज टूटता है लेकिन कहीं कहीं पे क्या है कि ग्लूकोज से स्टार्च बनता है प्लांट्स में, तो वहाँ पे क्या हो रहा है, एनाबॉलिज्म हो रहा है। तो डिफरेंट टाइप की रिएक्शन जो है सारे लिविंग बींग्स में साइमल्टेनियसली एक साथ जो है बहुत सारी मेटाबॉलिक रिएक्शन जो है वो चलती रहती है, बहुत सारे कन्वर्जन्स होते रहते हैं इस रिएक्शन का इस प्रोडक्ट में, काफ़ी सारे एंजाइम्स भी यूज़ होते हैं, हर रिएक्शन में ऑलमोस्ट एंजाइम्स यूज़ होते हैं। अगर विदाउट एंजाइम तो रिएक्शन बहुत ही स्लो हो जाएगी, मिलियंस ईयर्स लग जाएंगे। तो अभी आपको एंजाइम्स पे नहीं जाना है, अभी आपको सिर्फ रिएक्शन पे जाना है कि मेटाबॉलिक रिएक्शंस चलती रहती है। मे बी वो कैटाबॉलिक भी रिएक्शन हो सकती है, एनाबॉलिक भी हो सकती है। तो बहुत सारी रिएक्शन जो है लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर जो है एक साथ चलती रहती है। तो हम इसको क्या कहते हैं, जो सारी रिएक्शन होती है उसको हम सम कर सकते हैं। उसका अगर हम सम कर दें, सम टोटल सारी रिएक्शन का सम, केमिकल रिएक्शन का जो इनसाइड और लिविंग ऑर्गेनिज्म चल रही है, तो हम उसको एज अ सम एक टर्म में क्या बोलेंगे, मेटाबॉलिज्म। तो मेटाबॉलिज्म क्या हो गया, एक डेफिनेशन होगी मेटाबॉलिक की, तो sum total of the chemical reaction occurring in our body, our body और लिविंग बॉडी भी कह सकते हैं, तो मेटाबॉलिज्म होगा। और नो नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट, तो यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि मेटाबॉलिज्म एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो सिर्फ और सिर्फ लिविंग बींग्स में ही होती है, क्योंकि वो सर्वाइव कर रहे हैं, उनके अंदर डिफरेंट रिएक्शन चल रही है, बट कोई भी ऐसा नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट नहीं है जहाँ पे मेटाबॉलिज्म होती हो। तो एक तो पॉइंट क्लियर हो गया कि कोई भी नॉन लिविंग में ये नहीं होता। और मेटाबॉलिक रिएक्शन जो है, लेकिन यहाँ पे एक बात है कि सिर्फ लिविंग बीइंग ही चलती है, अगर हम वो सेम रिएक्शन बॉडी के बाहर कराएं, कल्चर कर लिया हमने टेस्ट ट्यूब में, वही रिएक्टेंट ले लिया, वही कंडीशन दे दी, बॉडी जितना पीएच टेम्परेचर सब कुछ दे दिया, तो क्या वो रिएक्शन नहीं होगी? ऑफकोर्स होगी, तभी तो हमें पता चलता है कि कौन कौन सी रिएक्शन हुई, क्योंकि हम उसे लेबोरेटरी में परफॉर्म कर रहे हैं, तभी तो हमें उसका रिएक्टेंट और प्रोडक्ट पता चल रहा है। तो outside the body cell free system में भी क्या होती है, मेटाबॉलिक रिएक्शन अकर होती है, कर जाती है, मतलब परफॉर्म हो जाती है। तो ये सिर्फ और सिर्फ लिविंग बीइंग में होती है, तो पार्शियली या मतलब इसको हम डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं कंसिडर करते, क्योंकि ये सेल के बाहर भी परफॉर्म हो जाती है सेम कंडीशन अगर हम प्रोवाइड करें तो। इसलिए हम एक्सप्लेन इसे हम ले नहीं सकते डिफाइनिंग प्रॉपर्टी में, बट ये है डिफाइनिंग प्रॉपर्टी, बट हम कंसीडर नहीं कर सकते, आपकी बुक में कंसीडर नहीं किया हुआ, तो आपको यही रखना है कि हमें ये मेटाबॉलिज्म जो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है। तो लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बॉडी का, वो डिफाइनिंग फीचर है लाइफ फॉर्म्स का। लिविंग ऑर्गेनिज्म की हमने डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं पता लगाई, हमने क्या किया, लाइफ फॉर्म की हमें एक डिफाइनिंग फीचर मिला है जो है सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन। अब सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन मतलब सेल लेवल पे जो ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि फॉर्मेशन, किस टाइप का सेल है, सेल क्या है, सेल क्या होती है, सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, साइटोप्लाज्म होता है, उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनलीज होती है। तो एक सेल के अंदर न्यूक्लियस कैसे ऑर्गेनाइज है, उसकी ऑर्गेनलीज कैसे ऑर्गेनाइज है, क्या प्रेजेंट है क्या नहीं प्रेजेंट है, साइटोप्लाज्म किस टाइप का है, तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन होती है ये एक डिफाइनिंग फीचर है लाइफ फॉर्म्स है, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट अर्थ पे क्या है, लाइफ फॉर्म्स है। अभी हम ओवरऑल देखें तो किस किस टाइप के लाइफ फॉर्म्स है, कुछ यूनिसेलुलर होते हैं और कुछ मल्टी सेलुलर होते हैं। तो मल्टी सेलुलर यूनिसेलुलर में डिफरेंस ही क्या है, सिंगल सेलुलर और ये मल्टी सेलुलर है, इसमें अलग अलग टाइप की सेल्स पाई जा रही है। अगर सेल के बेसिस पे हम डिवाइड कर दें ऑर्गेनिज्म को तो हम ये कह सकते हैं प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, क्योंकि ये दो डिफरेंट टाइप की सेल्स है। इनके अंदर कुछ ऑर्गेनिज्म नहीं होती, इसके अंदर ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होती है। इनका न्यूक्लियस डिफरेंट होता है जो कि विदाउट मेम्ब्रेन होता है, बट यूकैरियोटिक में मेम्ब्रेन के साथ प्रेजेंट होता है। तो ये जो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन जो प्रोसेस है, ये डिफाइनिंग फीचर है लाइफ फॉर्म्स का, अलग अलग जो लाइफ फॉर्म्स पाई जा रही है अर्थ पे उसका फीचर है। तो आपको याद रखना है ये लिविंग ऑर्गेनिज्म का नहीं, लाइफ फॉर्म्स का फीचर है। नेक्स्ट है हमारा कॉम्प्लिकेटेड फीचर, और यही हमारा आंसर है, यही हमारी डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है लिविंग ऑर्गेनिज्म की। सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म में एक कॉम्प्लिकेटेड फीचर होता है क्या, कि हम एबिलिटी, हम एबल हैं, हम एबल है टू सेंस आवर सराउंडिंग्स। हमारे जो एनवायरनमेंट में चीज़ें हो रही है, कोई हमें टच करता है, कोई हमें हाथ रखता है, यहाँ तक कि कोई थप्पड़ मारता है, कुछ भी करता है, तो हम क्या करते हैं, उसके अगेंस्ट रिस्पॉन्ड करते हैं। मे बी हमें ठंडी लग रही है, गर्मी लग रही है, कैसा भी फील होता है, जो हमारा एनवायरनमेंट का जो स्टिमुलाई मिलता है हमें, किसी भी प्रकार का हो, हॉट कोल्ड, उस सब के अगेंस्ट हम रिस्पॉन्ड करती है हमारी बॉडी। तो ये एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड फीचर है जो कि ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होता है और किसी भी नॉन लिविंग में नहीं हो सकता, और ना इसको हम लेबोरेटरी कंडीशन पे परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये हमारे फीचर है जो हम एबिलिटी है सेंस करने की, हमारे सराउंडिंग्स को उसके अगेंस्ट रिस्पॉन्ड करने की। ये फीचर जो है ये हमारा है defining property of living organism. और इस फीचर को अगर हम एक टर्म में कहें तो क्या कह, कह सकते हैं हम इसे, कॉन्शियसनेस कह सकते हैं, कॉन्शियसनेस। तो ये जो एनवायरमेंटल स्टिमुलाई होता है ये मे बी फिजिकली हो, केमिकली हो, कोई केमिकल से अगर हम टच कर रहे हैं, या फिर बायोलॉजी कोई वायरस बैक्टीरिया अगर अटैक कर रहा है हमारी बॉडी पे, तो भी हमारी बॉडी उसको भी रिस्पॉन्ड करेगी। तो ये एबिलिटी है। और ऐसा नहीं कि सिर्फ हम रिस्पॉन्ड करते हैं, इवन प्लांट भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, प्लांट भी रिस्पॉन्ड करते हैं। उनके भी एक्सटर्नल फैक्टर जो है लाइट, वाटर, टेम्परेचर, उसके अगेंस्ट क्या करते हैं, वो रिस्पॉन्ड करते हैं। उनके अंदर फ्लावरिंग होती है, वो भी फोटो पीरियड इफेक्ट्स की वजह से होती है। अगर डिफरेंट टाइम पीरियड के लिए हम लाइट देंगे तो उनके अंदर फ्लावरिंग आएगा, कभी नहीं आएगा, तो वो उस पर डिपेंड करता है। तो ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म जो कि प्रोकैरियोट से लेके मोस्ट कॉम्प्लेक्स यूकैरियोट तक जो है, हर लिविंग क्या कर सकता है, सेंस कर सकता है अपने एनवायरनमेंट को और रिस्पॉन्ड कर सकता है, और विदाउट एक्सेप्शन ये सारे लिविंग बीइंग पे फॉलो होता है और किसी भी नॉन लिविंग बीइंग्स के अंदर ये प्रॉपर्टी नहीं देखी गई है। तो इस प्रॉपर्टी को, कॉन्शियसनेस को हम क्या कह सकते हैं, defining property of living organism. अब यहाँ पे हम ह्यूमंस है तो ह्यूमंस की एक डिफरेंट प्रॉपर्टीज को हम यहाँ पे देखेंगे कि ह्यूमन बीइंग जो है उनके अंदर कॉन्शियसनेस तो होती है, बट उनके अंदर सेल्फ कॉन्शियसनेस भी होती है। वो खुद को भी पहचान सकते हैं, खुद के अगेंस्ट भी क्या करते हैं, रिस्पॉन्ड करते हैं, जो अपने आप के लिए ही अवेयर है। तो उनके अंदर प्रॉपर्टी होती है, उनकी बॉडी खुद की चीज़ों को भी रिस्पॉन्ड कर सकती है, जो उनकी बॉडी में चेंजेस होते हैं उसके अगेंस्ट भी रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। बट एक लिविंग स्टेट को डिफाइन करना ह्यूमन बींग्स में बहुत ही डिफिकल्ट है, क्योंकि अगर कोई पेशेंट है वो कोमा में गया हुआ है तो हम उसको टच कर रहे हैं, ह्यूमन ह्यूमन को टच कर रहा है, बट वो कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा। वो मशीन्स के द्वारा उसे हम सर्वाइव कर सक-, कर रखा है। उसका जो हार्ट रिप्लेस होता है, कुछ लोगों का लंग्स रिप्लेस होता है, तो उनका क्या होता है, ब्रेन डेड हो गया है, the patient is otherwise brain dead. अगर हम मशीन पे ना रखें तो उसका ब्रेन क्या हो जाएगा, डेड हो जाएगा, तो, तो डेड ही हो जाएगा वो इंसान।
उसके अंदर तो क्या है, no self consciousness, self conscious नहीं है, लेकिन स्टिल उसके अंदर कॉन्शियसनेस है, उसकी बॉडी जो है वो रिस्पॉन्ड कर रही है एनवायरनमेंट के अगेंस्ट, तो इसलिए वो लिविंग है, बट सेल्फ कॉन्शियसनेस नहीं होता। लेकिन कुछ ऐसा होता है कि वो बैक टू नॉर्मल लाइफ आ सकता है अगर उसकी बॉडी रिस्पॉन्ड करने लग गई, सेल्फ कॉन्शियसनेस प्रॉपर्टी अगर उसके अंदर आ गई तो। अब यहाँ पे आपको एक और कॉन्सेप्ट समझना है कि अगर एक सेल है, सिंगल सेलुलर है, तो ये अकेले परफॉर्म करेगी सारे फंक्शन, एक्सक्रीशन, रेस्पिरेशन, सर्कुलेशन सब कुछ खुद करेगी। लेकिन अगर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है तो उसके में क्या होता है, सबसे पहले सेल होता है, सेल से क्या बनता है, टिश्यू बनता है। तो वो टिश्यू की प्रॉपर्टी क्या होती है, टिश्यू बनता कैसे है? अगर ग्रुप ऑफ सेल है तो हम ये नहीं कह सकते कि ग्रुप ऑफ सेल है तो इसने टिश्यू बना दिया। ग्रुप ऑफ सेल्स मिलके आपस में इंटरेक्ट करेंगी, एक दूसरे से कम्युनिकेट करेंगी और एक ही टाइप का फंक्शन है कि कोई किसी एक प्रोसेस को परफॉर्म करेगी। मतलब group of cell performing same function by communicating between each other, तब हम उसे कह सकते हैं कि हाँ टिश्यू फॉर्म हो गया है। सेम केस टिश्यू से क्या होता है, ऑर्गन बनता है, तो ऑर्गन के केस में भी हम सेम चीज़ कहेंगे, ग्रुप ऑफ टिश्यू होंगे जो कम्युनिकेट भी करेंगे और एक एक ही टाइप की प्रोसेस को परफॉर्म कर रहे हैं, यानी कि डिवीजन ऑफ लेबर होता है। यहाँ पे एक ही फंक्शन कर रहे हैं और इतने सारे सेल्स की जरूरत है, इसका मतलब क्या है, कुछ कुछ फंक्शन ये कर रहा है, उसी उसी फंक्शन का कुछ पार्ट जो है ये भी उसका कंपोनेंट है, ये भी परफॉर्म कर रहा होगा, ये भी अपना काम परफॉर्म कर रहा होगा और एक ही प्रोसेस को कर रहे होंगे। तो हम ऑर्गन सिस्टम के केस में देख सकते हैं, हम ह्यूमन बॉडी में इलेवन ऑर्गन सिस्टम है, जैसे कि अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम को देख लो तो उसके अंदर स्टमक भी है, लिवर भी है, इसोफेगस भी है, तो सबका अपना अपना काम बटा हुआ है, लेकिन सब कौन सी प्रोसेस को, कौन सी प्रोसेस परफॉर्म कर रहे हैं, डाइजेशन को। तो प्रोसेस एक ही हो रही है लेकिन डिफरेंट कंपोनेंट में वो बटा हुआ है। तो टिश्यू क्या होता है, जब वो आपस में इंटरेक्ट, ऐसे नहीं कि स्टमक अपना काम अलग कर रहा है, लिवर अपना काम अलग कर रहा है, सारे एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हैं, कोई इसके सिक्रीशन को ले रहा है, कोई इसके सिक्रीशन को यहाँ पे, यहाँ पे रिलीज कर रहा है, तो एक दूसरे से कम्युनिकेट करके जब इंटरेक्शन होता है तब हम कहते हैं, सेल्स का जब आपस में कम्युनिकेशन होता है सेम फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए, तब हम कहते हैं कि हाँ वो टिश्यू बन गया है। सिर्फ और सिर्फ ग्रुप ऑफ सेल्स को हम टिश्यू नहीं कहते। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट लेक्चर खत्म होता है। अगर आपको कुछ भी ना समझ में आया तो कमेंट करके पूछिए। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को शेयर कीजिए। Okay, thank you.